ओम शांति। आज 5 जुलाई 2023 है। बाबा सब कुछ करके भी अपने आप को छुपा लेते हैं, बच्चों को आगे करते हैं। जैसे आज बाबा ने मुरली में कहा, बाबा ऑलमाइटी गवर्नमेंट है, लेकिन ऑलमाइटी होने के साथ साथ बाबा गुप्त भी हैं और साथ साथ बाबा के धर्मराज भी है, जो सारा हिसाब किताब रखते भी हैं और फिर उसको चुकतू भी करवाते हैं। तो आज बाबा हमें Avyakt Ishare में भी यही शिक्षा दे रहे हैं कि कैसे हम बच्चों को भी गुप्त रहना है, अपना वर्णन नहीं करना है और उसके बाद क्या कर्तव्य करने हैं, सुनते हैं आज के बाबा के Avyakt Ishare से। जो नम्र चित्त निर्मल स्वभाव वाले हैं उन्हें कभी भी स्व की सफलता का अभिमान नहीं होगा, वर्णन नहीं करेंगे, अपने गीत नहीं गाएंगे, दूसरे उनके गीत गाएंगे, लेकिन वह स्वयं सदा बाप के गुण गाएंगे। इसलिए कोई कैसा भी हो, आप दिल से स्नेह दो, शुभ भावना दो, रहम करो। आज बाबा ने हमें Avyakt Ishare में बताया है कि हमें कैसे ज्ञान के पटरे पर पक्का रह कर के जो कुछ भी हो रहा है उसको खेल समझते हुए कौन सी सीट पर सेट रहना है। अगर हम जो कुछ भी कर रहे हैं उसके अंदर ये मैंने किया और ये अच्छा हुआ, ये सफल हुआ, तो ये मेरे कारण से सफल हुआ, अगर हमारे अंदर ये भावना आ रही है तो सबसे पहली बात तो ये ज्ञान का खंडन है, क्योंकि ज्ञान के आधार पर हमें ये समझ में आता है कि ये सब ड्रामा के अनुसार जो बाबा मुझे श्रीमत दे रहे हैं उस अनुसार हो रहा है। मेरा सब कुछ मैंने बाबा पे अर्पित कर दिया, मन और बुद्धि भी, तो अब मैं बाबा की मत पर, बाबा की टचिंग से चल रही हूँ। ये भावना उसी आत्मा को आ सकती है जिसका स्वभाव निर्मल है। निर्मल स्वभाव वाला अर्थात जो बुद्धि से कठोर नहीं है, उसकी बुद्धि निर्मल अर्थात नम्र है। तो नम्र बुद्धि वाला ही बाबा की टचिंग्स रिसीव कर सकता है और नम्र बुद्धि वाला ही नम्रचित होकर के कर्म कर सकता है। अगर हमने कर्म किया, इस भावना में हम आ गए, तो हम अभिमान की सीट पर सेट हैं। और अभिमान की सीट पर सेट होने से एक तरफ हम देखते हैं कोई कुछ आत्माएं बहुत अच्छा कर रही हैं तो उनसे प्रभावित हो जाते हैं, और दूसरी तरफ देखते हैं कि इस आत्मा ने ये गलती की तो दोष वृत्ति को धारण कर लेते हैं।
अगर हम दोष वृत्ति को धारण कर रहे हैं या किसी से प्रभावित हो रहे हैं, अर्थात हम अभिमान की सीट पर सेट है, नम्रचित की सीट पर सेट नहीं। इसलिए आज बाबा ने कहा, जैसे बाबा गुप्त है ऐसे हम भी कर्म करते हुए अपने आप को नम्र मानते चले, बाबा ने कराया ये मानते चले, तो हमेशा नम्रचित की सीट पर सेट होंगे, ना ही किसी से प्रभावित होंगे और ना ही किसी को हम दोष वृत्ति से देखेंगे। सबके प्रति सहयोग की भावना, सबके प्रति रहमदिली हमारे अंदर से स्वतः ही जागृत रहेगी। ओम शांति।